हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel A to Z medicine में। तो आज हम बात करने वाले हैं Pheniramine maleate tablet के बारे में, क्या इसके यूज होने वाले हैं और किन पॉपुलर ब्रांड नेम से मार्केट में आसानी से मिल जाती है और क्या क्या इसके साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसे कि Pheniramine maleate tablet एक हिस्टामिन ग्रुप की दवा है जो इंजेक्शन, टैबलेट और सिरप के फॉर्म में मार्केट में अवेलेबल होती है। लेकिन इस वीडियो में हम सिर्फ टैबलेट के बारे में जानेंगे। ये मार्केट में दो स्ट्रेंथ में अवेलेबल होती है, एक 25 एम जी और एक 50 एम जी। तो अब जान लेते हैं किन पॉपुलर ब्रांड नेम से ये मार्केट में आसानी से मिल जाती है। Avil, इंटाविल, Anvil और Alerphen, इन आदि पॉपुलर ब्रांड नेम से मार्केट में आसानी से मिल जाती है। और ये अपने जेनरिक नाम Pheniramine maleate से आसानी से मार्केट में मिल जाती है। तो अब जान लेते हैं क्या क्या इसके यूज होते हैं। जैसे कि एक हिस्टामिन ग्रुप की दवा है जो किसी भी प्रकार के allergic reaction को ठीक करने के उपयोग में लाई जाती है। जैसे कि एक hay fever नाम की एक एलर्जिक बीमारी है जिसमें व्यक्ति को छींकें आना, नाक से पानी आना, आँखों से पानी बहना और आँख लाल हो जाने जैसी समस्याएं देखने को मिलती है, तो उसमें भी इसका उपयोग किया जाता है। और यदि किसी व्यक्ति को डस्ट की वजह से एलर्जी हो जाए, छींकें आने लगे, तो उसमें भी इस दवाई का उपयोग किया जाता है। या शरीर में कहीं पर भी खुजली की समस्या हो और यदि कोई कीट पंछी कहीं पे काट ले जिसकी वजह से उस जगह पर रेडनेस हो जाए या खुजली आने लगे या सूजन हो जाए, तो उसमें भी डॉक्टर इस दवाई का उपयोग करते हैं। और यदि कोई व्यक्ति किसी टैबलेट का यूज कर रहा हो और उसकी वजह से कोई रिएक्शन हो जाए तो उसमें भी इस टैबलेट का यूज किया जाता है।
ओवरऑल बात की जाए तो कोई भी एलर्जिक कंडीशन हो तो उसमें Pheniramine maleate tablet का उपयोग किया जाता है। तो अब जान लेते हैं क्या इसकी डोज होने वाली है। तो जो 25 एम जी वाली टैबलेट होती है वो पाँच साल से दस साल तक के बच्चे को दिन में दो से तीन बार दी जाती है। और जो पचास एम जी वाली टैबलेट होती है वो इमरजेंसी कंडीशन में दस साल से ऊपर के व्यक्ति को दे सकते हैं। तो अब बात कर लेते हैं इस टैबलेट से क्या क्या साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलते हैं। तो जो इसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट होते हैं वो इस दवाई को लेने के बाद चक्कर आने जैसी समस्या देखने को मिल सकती है, या वोमिटिंग की शिकायत हो सकती है, या दस्त लगने की शिकायत देखने को मिल सकती है। अगर ऐसी कोई दिक्कत आपको देखने को मिलती है तो आप तुरंत अपने डॉक्टर से जाके संपर्क करें और भविष्य में इस दवाई का उपयोग ना करें। तो चलिए जान लेते हैं इस टैबलेट को लेने से पहले क्या क्या सावधानियाँ रखनी चाहिए। तो जो महिला प्रेग्नेंट हो तो उसको ये दवाई नहीं देनी चाहिए, और किसी व्यक्ति ने अल्कोहल ले रखा हो तो उस समय उस व्यक्ति को ये टैबलेट नहीं लेनी चाहिए। तो ये थी full information pheniramine maleate tablet के बारे में। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। और वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर दे। Thanks for watching.